उद्योग पती गौतम अडानी की कमपनी अडानी विल्मर ने अपने फॉर्चून राइस ब्रैंड कुकिंग ओयल के उन सभी विज्याबनों को रोक दिया है जिन में टीम इंडिया के पूर्व कप्तान और BCCI चीफ सौरफ गांगुली दिखाई देते थे गांगुली को शनिवार को दिल का दौरा पड़ा था और उनकी एंजियोप्लास्टी की गई गांगुली के हर्ट अटैक की खबरे फैलते ही फॉर्चून ब्रैंड सोशल मीडिया यूजर्स के निशाने पर आ गया और सोशल मीडिया पर कमपनी के विज्यापनों का मजाग उ करते हैं या नहीं जिसके बाद कमपनी ने अपने सभी विज्यापनों को रोक दिया जिसमें सौरफ गांगुली नजर आ रहे थे अब इस ब्रैंड की क्रियेटिव एजंसी ओगिलवी एंड मैदर पूरे मामले को देख रही है और नए कैम्पेन पर काम कर रही है गांगु को जल्द स्वस्थ होने की शुपकामनाय देते हुए ब्रैंड के कैम्पेन की आलोचना भी की उन्होंने लिखा दादा आप जल्द स्वस्थ हो हमेशा जाचे परके प्रोडक्ट को प्रमोट कीजिए सचेत रहें और सावधान रहें इश्वर की क्रिपा आप पर बनी रहे लेकिन ऐसा पहली बार नहीं हुआ है कि किसी ब्रैंड ने किसी सेलिब्रिटी को एड से हटा दिया हो या फिर किसी विज्यापन को ओफ एर कर दिया हो इससे पहले बिरला इंशॉरेंस कंपनी ने भी अपना एक विज्यापन ओफ एर कर दिया था जब टीम इंडिया के पू जिसके बाद कमपनी ने उस विज्यापन को ओफ एर कर दिया था इसके अलावा टॉर्क फार्मासोटिकल्स प्राइवर्ट लिमिटेट के कब सिरप टॉरेक्स के साथ भी कुछ ऐसा ही हुआ था टॉरेक्स कफ सिरप ने सिंगर जगजीत सिंग की मौद के बाद भी अपना एडवर्टीजमेंट ओन एर रखा था जिसके बाद जगजीत सिंग की पतनी ने टॉर्क फार्मासोटिकल्स पर आरोप लगाये थे कि उन्होंने जगजीत सिंग के ब्रैंड नेम को उनके मौद के बाद भी यूज किया और उन्हें उसके पूरे पैसे भी नहीं दिये ये वीडियो आपको कैसा लगा हमें कॉमेंट सेक्षन में लिख कर जरूर बताएं देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए सब्सक्राइब करें TV9 भारतवर्श